अस्सलाम वालेकुम, I am here for you with the new video. One kanal fifty by ninety का ये घर है। इस घर की Location D H A Lahore है। इस घर के कुछ ऐसे फीचर हैं जो इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। इस घर को टोटल ए क्लास मटेरियल के साथ बनाया गया है। इस घर में जो फिटिंग की गई है वो ग्रोही की गई है, टोटल इंपॉर्टेंट टाइल यूज़ की गई है। इसी तरह आगे जाके जो फीचर्स हैं वो तमाम आपके साथ शेयर करूंगा। सॉलिड डोर यूज़ किए गए हैं जिनमें वुड जो है वो ऐश वुड की यूज़ की गई है। इसमें एक फैशन रूम, स्टडी रूम, तीन किचन दिए गए हैं। टोटल फाइव बेडरूम का ये घर है। दो जो सर्वेंट क्वार्टर है वो बेसमेंट में रखे गए हैं। तो चलते हैं इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में इसका विजिट करते हैं। इसका कार पोर्च है जिसमें दो से तीन गाड़ियाँ आराम से पार्क हो सकती हैं। सामने आप इस वॉल पे इंटीरियर दे सकते हैं, फ्लोरिंग आप दे सकते हैं। ये इसकी मेन एंट्रेंस और इस तरफ इसका है जी फ्रंट लॉन जिसमें ग्रास और प्लांट्स लगाए गए हैं। दोनों साइड पे घर की फाइव फाइव फीट की स्पेसेस दी गई हैं। इस तरफ भी फाइव फीट की स्पेस है और लेफ्ट तरफ भी, राइट और लेफ्ट दोनों तरफ फाइव फाइव फीट की फाइव फाइव फीट की स्पेस दी गई है और बैक पे भी स्पेस दी गई है। ये सामने आप कुरानी आयत देख सकते हैं। इस तरह भी वुड के वर्क से आप देख सकते हैं इंटीरियर किया गया है। ये फ्रंट लॉन है इसका थर्टीन फीट नाइन इंच का। आर्टिफिशियल ग्रास जो है वो दीवार पे लगाई गई है। सामने आप प्लांट्स का एरिया देख सकते हैं। इसी तरह फ्रंट लॉन में जो ग्रास लगाई गई है। विंडो जो है वो टोटल हाइटेड रखी गई है। आगे जाके आपके साथ शेयर भी करूंगा। ये मेन एंट्रेंस डोर और ये मेन एंट्रेंस डोर का आप डिज़ाइन देख सकते हैं, ऊपर सीलिंग डिज़ाइन इसका। इसी से हम एंटर होते हैं। एंटर होते ही इस घर की एक लॉबी आती है जिसको डबल हाइट में डिज़ाइन किया गया है। मतलब जो स्टेयर लॉबी भी है उसको डबल हाइट में भी रखा गया है और एंड तक ये लॉबी जा रही है, सारी को डबल हाइट में डिज़ाइन किया गया है। वो मैं डिटेल में आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये स्टेयर केस का जो डिज़ाइन है वो भी डबल हाइट में डिज़ाइन किया गया है और सामने इसका नीचे पाउडर रूम दिया गया है। स्टेयर्स ऊपर जा रही है यहीं से फर्स्ट फ्लोर पे। क्रेरा वाइट टाइल की इस पूरी लॉबी में फ्लोरिंग की गई है और इस तरफ इसका ड्राइंग और डाइनिंग का डोर दिया गया है। आगे जाएं, इस तरफ आप लेफ्ट साइड पे देख सकते हैं वॉल पे जो इंटीरियर किया गया वो पोशिश का वर्क किया गया। बिल्कुल सामने वाली वॉल पे वॉलपेपर इस्तेमाल किया गया। जैसा कि मैंने बताया कि पूरी लॉबी को डबल हाइट में डिज़ाइन किया गया है। आगे बेडरूम्स की तरफ आएँ तो इसको भी आप देख सकते हैं, इसमें शैंडलियर इंस्टॉल किया गया और इसको भी डबल हाइट में डिज़ाइन किया गया है। इस तरफ इसका किचन है, स्लाइडिंग डोर दिया गया किचन का और ये दूसरे एंगल से इस लॉबी को मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये देख सकते हैं आप, डबल हाइट में इसको भी डिज़ाइन किया गया है। राइट तरफ इसका ड्राइंग और डाइनिंग दिया गया। चलते हैं इसके ड्राइंग में। ये है जी फुल व्यू इस ड्राइंग रूम का। सामने फायर प्लेस दी गई है, उसके पीछे स्टोन का वर्क किया गया है। फ्लोरिंग जो है फ्लोरिंग जो है इसकी क्रारा वाइट टाइल में की गई है और इस तरफ इसका डाइनिंग एरिया दिया गया है।
ये ceiling design white and brown theme में इसका सीलिंग डिज़ाइन रखा गया, जिसमें बहुत ही खूबसूरत शैंडलियर इंस्टॉल किया गया है। सामने इसका ए सी इंस्टॉल किया गया है। इस तरफ इसका है जी डाइनिंग, क्रैब वाइट टाइल फ्लोरिंग में और बॉर्डर में भी सेम टाइल यूज़ की गई है। सीलिंग डिज़ाइन इस डाइनिंग का, सामने इसका शैंडलियर इंस्टॉल किया गया है। स्लाइडिंग डोर दिया गया विंडो और डाइनिंग के दरमियान में। इधर इसकी विंडो आप देख सकते हैं, टोटल रूफ की हाइट तक इसकी जो ड्राइंग रूम की विंडो है वो सामने आप देख सकते हैं। टोटल रूफ की हाइट तक इसको डिज़ाइन किया गया। ये फुल व्यू डाइनिंग और ड्राइंग का, ये सीलिंग डिज़ाइन डाइनिंग का, इसमें ए सी इंस्टॉल किया गया। अब चलते हैं जी डाइनिंग से हम सीधा अपने लिविंग की तरफ जाते हैं। ये शैंडलियर क्लोज करके मैं दिखा रहा हूँ आपको। सीधा चलते हैं जी अपने डाइनिंग की तरफ। ये स्लाइडिंग डोर दिया गया है डाइनिंग के लिए। जब हम ड्राइंग से डाइनिंग में जाते हैं तो ये डाइनिंग का फुल व्यू सामने आप फायर प्लेस दे सकते हैं। एल ई डी पॉइंट सामने दिया गया है, सी सी टी वी कैमरा जिसमें इंस्टॉल किया गया है। ये विंडो है, साइड ओपन स्पेस में ओपन होती है। ये फुल व्यू इस लिविंग का। ये पोशिश का वर्क किया गया है इस वॉल पे। सीलिंग डिज़ाइन इस लिविंग का, वाइट थीम इसका सीलिंग डिज़ाइन किया गया है। ये सामने आप देख सकते हैं इसे एल ई डी पॉइंट जो है उसको डिज़ाइन किया गया है। इस तरफ इसके दो बेडरूम डिज़ाइन किए गए। ये सामने आप लॉबी एरिया देख सकते हैं और लॉबी के दोनों तरफ इसके बेडरूम्स हैं। तो वन बाय वन दोनों को देखते हैं। ये फर्स्ट बेडरूम में हम आगे सामने आप देख सकते हैं वॉल पे पोशिश का वर्क किया गया, उसके साथ ग्लास का इस्तेमाल किया गया, वुडन के टेक्सचर में फ्लोरिंग की गई है। विंडो जो है वो बैक ओपन स्पेस में दी गई है। एल ई डी पॉइंट सामने दिया गया है, ए सी इसमें इंस्टॉल किया गया है। ये सीलिंग डिज़ाइन इसका, और ये सामने फीचर वॉल इसकी जिस पे इंटीरियर किया गया है। चलते हैं इसके अटैच वॉशरूम में। वार्डरोब एरिया एंटर होते ही दोनों तरफ इसका वार्डरोब एरिया रखा गया। ये सीलिंग डिज़ाइन आप इसका देख सकते हैं। आगे चलते हैं तो इसका जकूज़ी का एरिया जाता है। सामने इसकी लेफ्ट साइड पे जकूज़ी है, राइट साइड पे इसकी वैनिटी एरिया है और लास्ट पे जाके राइट तरफ इसका कमोड है और लेफ्ट तरफ इसका शॉवर कैबिन दिया गया। तो बहुत ही खूबसूरत तरीके से इस वॉशरूम को डिज़ाइन और मैनेज किया गया है। वॉल पे आप टाइल का इस्तेमाल देख सकते हैं। जकूज़ी को क्लोज करके दिखा देता हूँ।
ये शावर कैबिन सामने लेफ्ट तरफ और राइट तरफ इसका कमोड है, कंसील्ड कमोड दिया गया है। सीलिंग डिज़ाइन, ये सामने इसका वैनिटी एरिया चेक कर सकते हैं आप। चलते हैं अब इसके बाद दूसरे बेडरूम में। ये दूसरा एंगल से आप देख सकते हैं इस वॉशरूम को। ये दूसरे बेडरूम में चलते हैं। सामने आप निशेज में इंटीरियर देख सकते हैं, वार्डरोब दीवार के अंदर फिक्स की हुई है। ये फुल व्यू इस बेडरूम का। फ्लोरिंग आप इसी देख सकते हैं। ये सामने इसका एल ई डी पॉइंट दिया गया है। वार्डरोब जो है वो दीवार के अंदर फिक्स की गई है। ये इसकी फ्लोरिंग और इसी तरह ये इसका सीलिंग डिज़ाइन। चलते हैं इसके अटैच वॉशरूम में। सामने इसकी वैनिटी देख सकते हैं आप, बहुत ही खूबसूरत तरीके से इस वैनिटी को डिज़ाइन किया गया है। इसकी फ्लोरिंग देख सकते हैं। ये वैनिटी डिज़ाइन इसका, वॉल पे आप टाइल का इस्तेमाल दे सकते हैं। इस तरफ इसका कंसील्ड कमोड दिया गया है, सामने शावर कैबिन दिया गया है। ये फुल व्यू इस बात का और इस तरह ये इसका सीलिंग डिज़ाइन। इसके बाद चलते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर पे, उसका प्लान आपके साथ शेयर करते हैं। ये सामने इसका किचन है, स्टेयर के बिल्कुल साथ इसका किचन दिया गया है। तो चलते हैं जी इसके किचन में। स्लाइडिंग डोर के साथ इसका किचन है। किचन को मेन सेंटर हुड दिया गया है। ये सीलिंग डिज़ाइन इस किचन का। किचन कैबिनेट डिज़ाइन आप देख सकते हैं। माइक्रोवेव ओवन और फ्रिज इसमें इंस्टॉल किया गया है। किचन की जो स्लैब है उसको वाइट कलर में रखा गया है। इस तरह जो सेंटर इसका पीस डिज़ाइन किया गया है उसको भी वाइट कलर में डिज़ाइन किया गया है। किचन कैबिनेट डिज़ाइन आप देख सकते हैं। विंडो जो है वेंटिलेशन पर्पज़ के लिए साइड ओपन स्पेस में रखी गई है और इस तरफ इस किचन का वर्किंग किचन दिया गया है, इसको भी सेंटर हुड के साथ कनेक्टेड किया गया है। और दूसरे एंगल से फिर इस किचन को शेयर कर देता हूँ आपके साथ। यहीं से जा रही है स्टेयर जी फर्स्ट फ्लोर पे। रेलिंग इसमें इंस्टॉल किया गया है, ग्लास इसमें लगाया गया है। चलते हैं स्टेयर्स से हम फर्स्ट फ्लोर पे।
आप इसमें स्टेयर डिज़ाइन दे सकते हैं। स्टेयर पे जो मार्बल लगाया गया वो आपके सामने है। गिलास इस्तेमाल किया गया रेलिंग में। ये ऊपर आते ही इसका डबल हाइट स्टेयर लॉबी जो एरिया जो आप मैंने ग्राउंड फ्लोर में खड़ा होकर दिखाया, आप फर्स्ट फ्लोर पे खड़ा होकर दिखा रहा हूँ। इसमें ये शैंडलियर इंस्टॉल किया गया, ये भी आपके सामने है। सामने आप सीनरी में वर्क देख सकते हैं। इसका ब्रिज दिया गया है क्योंकि टोटल जो है वो double height stair lobby area था इसका, जो लॉबी दी गई थी, तो इसके लिए ब्रिजेस बनाए गए हैं। अब मैं दिखाता भी हूँ आगे जाके आपको। यहाँ से फिर दो तीन स्टेप्स के बाद हमारा फर्स्ट फ्लोर आता है, तो चलते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर पे। ये आप देख सकते हैं सामने फिर डबल हाइट में स्टेयर जो है वो उससे आगे जो एरिया है वो भी डबल हाइट में डिज़ाइन किया गया, सामने शैंडलियर इंस्टॉल किया गया है और ये ब्रिज दिया गया बेडरूम को एक्सेस करने के लिए। इस तरफ भी शैंडलियर इंस्टॉल किया गया और उसमें बेडरूम दिया गया। एक छोटा सा टेरेस इस तरफ दिया गया, साइड ओपन टेरेस भी है इस घर में। इस तरफ इसका मेन एंट्रेंस डोर है फर्स्ट फ्लोर का और ये स्टोर दिया गया फर्स्ट फ्लोर पे। एक बेडरूम जो है फ्रंट पे दिया गया है। बाकी मैं प्लान आपके साथ वन बाय वन सारा शेयर करता हूँ। तो ये फ्रंट वाले बेडरूम में हमको पहले देख लेते हैं इसको। ये फुल व्यू इस बेड का, किराया वाइट टाइल में इसकी फ्लोरिंग की गई है। सामने इसका अटैच वॉशरूम का डोर है, सीलिंग डिज़ाइन इसका, ये इसका एल ई डी पॉइंट। पहले इसका आप देख सकते हैं सामने इसका गिलास दिया गया है, कंसील्ड कमोड शावर कैबिन इसमें भी दिया गया है। वैनिटी एरिया वॉल पे आप टाइल का इस्तेमाल दे सकते हैं। और ये इसका सीलिंग डिज़ाइन, वार्डरोब को दीवार के अंदर फिक्स किया गया है। ये ओपन टेरेस है इसका सामने जो ग्लास दिया गया था। चलते हैं जी आगे। ये मैंने आपको मेन एंट्रेंस दिखाई थी, इससे एंटर होते हैं। एंटर होते ही इसका लिविंग एरिया आता है। वॉल पे आप रेड और वाइट कंट्रास्ट में इसके थीम बनाया गया। ये जो टेरेस है ये दोनों बेडरूम को भी एक्सेस करता है और इस लिविंग को भी वेंटिलेट करता है। ओपन किचन लिविंग के अंदर ही दिया गया है और यहाँ से भी हम एंटर हुए। ये किचन आप देख सकते हैं, बिल्कुल सेम डिज़ाइन में किचन डिज़ाइन किया गया जैसे ग्राउंड फ्लोर में किया गया था। सामने इसका एल ई डी पॉइंट एरिया रखा गया है। ये सीलिंग डिज़ाइन जिसमें बहुत ही खूबसूरत शैंडलियर इंस्टॉल किया गया है।
ये ओपन टेरेस इसका बारबेक्यू पर्पज़ के लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। आर्टिफिशियल ग्रास इसमें दी गई है। ये आप देख सकते हैं बेडरूम, इस जो बैक वाला बेडरूम है उससे भी इसको एक्सेस दी गई है और जो फ्रंट वाला बेडरूम है वो भी आप इसमें देख सकते हैं। और ये जो लिविंग है उसमें भी विंडो के साथ इसको एक्सेस दी गई है। तो फुल व्यू आप अगर आप बैठे हुए हैं इसमें अपने ओपन टेरेस में, साइड ओपन टेरेस में, ये आप शावर दे सकते हैं आप इसमें। तो साइड ओपन टेरेस में बैठ के आपको एक्सेस आप दोनों बेडरूम्स की भी है और लिविंग की भी है। चलते हैं अपने बेडरूम की तरफ। ये हम आ गए जी थर्ड वन बेडरूम। एक बेडरूम हम पहले दे सकते हैं और दो ग्राउंड फ्लोर में थे, फोर्थ वन बेडरूम सॉरी। ये पोशिश का वर्क सामने ग्लास के साथ किया गया है और ये इसकी सीलिंग डिज़ाइन वाइट थीम में किया गया है, इसको सीलिंग डिज़ाइन इसका। और ये है जी इसका सामने अटैच वॉशरूम और इस तरफ इसका एल ई डी पॉइंट एरिया, सामने इसकी वैनिटी, शावर कैबिन, राइट तरफ इसका वार्डरोब दी गई है, शावर कैबिन इसका, कंसील्ड कमोड जकूजी इसमें दी गया, वॉल पे टाइल का काम आप देख सकते हैं।
ਆਪਣੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬੰਦਾ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਰਾਤ ਬੈਠਾ ਭਾਵੇਂ ਚਟਨੀ ਨਾਲ ਖਾ
और ये इसका सीलिंग डिज़ाइन,
ਕਿਸੇ ਦੀ ਹਮ ਤੁਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਕਿਸੇ ਤੇ ਘਰ ਤੇ ਨਹੀਂ
कंसील्ड कमोड इसमें दिया गया है।
ਬਣਾਵੇ ਪਹਿਲੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਬਾਅਦ ਕੋ ਜਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਪੱਕਾ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਸਹੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ।
चलते हैं लास्ट वन बेडरूम की तरफ।
ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀ।
वार्डरोब जो है दीवार के अंदर फिक्स की गई है, ये फ्लोरिंग इसकी, वॉलपेपर सामने वाले वॉलपेपर पे देख सकते हैं, ये सीलिंग डिज़ाइन इसका। चलते हैं जी इसके अटैच वॉशरूम में। इसके बाद ये मैं इसका वार्डरोब एरिया दे सकते हैं। इस घर की जो डिमांड है वो साढ़े आठ करोड़ है। अगर आप इस घर का विजिट करना चाहते हैं या इस घर जैसा घर बनाना चाहते हैं तो आपकी स्क्रीन पे नंबर चल रहे हैं, आप किसी भी टाइम हमें कॉन्टैक्ट सकते हैं। I hope आपकी वीडियो पसंद आई होगी। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।